गाइस नमस्ते, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त Varsha. Welcome back to my channel.
तो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हो कि कल होने वाला है WeeKend Ka Vaar BiggBoss14 में। जी हाँ, BiggBoss14 में सलमान खान नज़र आएंगे एक बार फिर अपने अंदाज में घर वालों को फटकार लगाते हुए। जी हाँ, सबसे पहले प्रोमो की अगर हम बात करें तो प्रोमो में सलमान खान डांटते हुए नजर आए Abhinav Shukla को। जी हाँ, Abhinav Shukla को उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि आप rubina के लिए यानी कि अपनी पत्नी के लिए सबके सामने भीख का कटोरा लेकर घूमते हो उन्हें नॉमिनेशन से सेव करने के लिए। वेल गाइज, इतना बड़ा वर्ड मुझे नहीं समझ में आता सलमान खान को यूज़ करना चाहिए। अगर वो अपनी बीवी, अपनी पत्नी को सेव करना चाहते हैं, कोई उनसे कन्विंस हो रहा है उनकी बातों से, तो क्यों नहीं करेंगे? जब BiggBoss का गेम ही है अलायंसेस बनाने का, बिना किसी फ्रेंडशिप के, बिना किसी रिलेशनशिप के आप आगे गेम में नहीं बढ़ सकते, तब अगर किसी का नेचुरल बॉन्ड बनकर आया है घर में तो वो एक दूसरे को सपोर्ट क्यों ना करें। No, I just wanted to ask कि अगर, अ, rubina सेव होती तो वो अभिनव को बचाने की कोशिश करेगी, और अगर अभिनव सेव हो जाता है तो ऑफ कोर्स वो rubina को बचाने की कोशिश करेगा। तो इसमें भीख मांगने वाली बात कहाँ से आती है? वेल गाइज, अगर मैं बात करूँ कपल्स की, अली गोनी और jaismin भसीन एक दूसरे के लिए खेल रहे हैं और ये क्लियर कट खेल रहे हैं जिससे किसी को कोई आपत्ति नहीं है। वहीं पवित्रा पूनिया और एजाज खान को ज़बरदस्ती एक बंधन में बांधने की कोशिश की गई, फेक लव स्टोरी दिखाने की कोशिश की गई, लेकिन अगर वो दोनों एक दूसरे पर रिलाई करते हैं but they don't have any problem with it. वहीं अगर जान कुमार सानू और निकी तंबोली की बात करें तो यहाँ भी लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन जब बात आती है rubina दिलैक और Abhinav Shukla की, तो हर एक इंसान टूट पड़ता है Abhinav Shukla या फिर rubina दिलैक पर। जी हाँ, सलमान खान की अगर बात की जाए तो वो शुरू से ही बायस्ड होते हुए BiggBoss14 में नज़र आ रहे हैं, जो कि दर्शकों का जो एक मज़ा होना चाहिए था इस शो के प्रति, वो कहीं ना कहीं टूटता हुआ या बिखरता हुआ नज़र आ रहा है। जी हाँ, दर्शकों को ये साफ दिख रहा है और स्पेशली जो rubina दिलैक के, अ, फैंस हैं या फिर Abhinav Shukla के, उनको ये साफ-साफ दिख रहा है कि कहीं ना कहीं सलमान खान एक तरह से बायसनेस दिखा रहे हैं एजाज खान के प्रति या फिर बैश करते हुए नज़र आ रहे हैं RubiNav को। जी हाँ, वेल गाइज, अब आपका इस पर क्या रिएक्शन है प्लीज़ मुझे comment करके ज़रूर बताइए। That's all for this time guys, I hope you like this video. अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बजाना बिल्कुल ना भूलें।